Hello friends, आज हम बात करेंगे Chemistry के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सूत्र, ठीक है, एरोमेटिक यौगिक के मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले। देख सकते हो benzene, toluene, phenol, chlorobenzene, aniline, nitrobenzene, इन सारे फॉर्मूलों को बहुत ही आसानी से समझेंगे, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूले यार आपकी Chemistry में हर जगह काम आते हैं, ठीक है। तो हम लोग जो चैप्टर सिक्स देख रहे हैं हेलो एल्केन्स एंड हेलो एरीन्स, ठीक है, तो जिसमें हमने देखेंगे आज हेलो एरीन्स अर्थात जो एरोमेटिक यौगिक होते हैं उनके सारे महत्वपूर्ण फॉर्मूले, क्योंकि यही फॉर्मूले आपके आगे रिएक्शंस में भी काम आते हैं, ठीक है। तो यार प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखना, क्योंकि ये फॉर्मूले नहीं आते तो Chemistry बहुत ज़्यादा कठिन लगती है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं Chemistry के सभी महत्वपूर्ण सूत्र एरोमेटिक यौगिक के, ठीक है। तो एक एक करके सारे फॉर्मूलों को देखते हैं एकदम आसानी से, ठीक है। तो देखो सबसे पहला तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है बेंजीन का, जिससे इन सारे फार्मूलों की उत्पत्ति होगी। तो बात करें बेंजीन, बेंजीन का फार्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है, ये होता है बेंजीन का फार्मूला। देखो छः कार्बन छः hydrogen C six H six, ring के माध्यम से बनाना चाहो इसे, ठीक है, तो इस टाइप से आप बना सकते हो। देखो ये इस टाइप से, ठीक है, ये रिंग चाहे आप इस टाइप से बना लो या इस टाइप से भी बना सकते हो बनाना चाहो तो, ठीक है, ध्यान से समझो एकदम आसान है, ठीक है। इस टाइप से आप भी बना सकते हो, ये बीच पे ऐसे गोला। तो देखो आपने बेंजीन का सबसे पहले जो इसका आणविक सूत्र है वो होता है सी सिक्स एच सिक्स। आप चाहे इसकी बेंजीन रिंग जो होती है चाहे इस तरह से बना लो या इस तरह से बनाना, एक ही तरह से। अगर बेंजीन का फॉर्मूला पूछा जाए चाहे इस तरह से रिंग बना देना चाहे इस तरह से, ठीक है। तो ये पहला फॉर्मूला है बेंजीन का सी सिक्स एच सिक्स, रिंग चाहे इस तरह से बनाओ या इस तरह से, ठीक है। तो आप देखते हैं अगला फार्मूला जो है टालुइन का। टालुइन का मतलब होता है, देखो सिंपल कुछ नहीं, इस बेंजीन रिंग पे आपको क्या करना है, देखो ये जो बेंजीन रिंग है आप देखो हर जगह हम बेंजीन रिंग यही वाली बनाएंगे, ठीक है, ये बीच पे गोला लगा के, ठीक है, ये आपकी बन गई बेंजीन रिंग। तो सिंपल आपको टालुइन का फॉर्मूला लिखने के लिए बेंजीन रिंग हो गई, बेंजीन रिंग के ऊपर यहाँ पे सी एच थ्री लगा दो, तो बस यही हो जाएगा टालुइन का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला हो जाएगा? टालुइन का। बस यहाँ पे सी एच थ्री लगा दो। और अगर आणविक सूत्र की बात करें तो C six H five C H three. देखो ध्यान से समझो एकदम आसान है। देखो बेंजीन का सी सिक्स एच सिक्स था, बेंजीन रिंग चाहे ऐसे बनाओ या ऐसे, ठीक है। और टालुइन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सिंपल बेंजीन रिंग बना दी, उसके ऊपर सी एच थ्री लगा दो, अर्थात C six H five C H three. तो ये फॉर्मूला किसका हो जाएगा आपके टालुइन का, ठीक है। तो ये आसानी से हो गया। आप बात करते हैं फिनाल का। फिनाल पे भी यही करना है, बेंजीन रिंग बनाओ, सारे फॉर्मूले इसी रिंग पे बनते चले जाएंगे। देखो बेंजीन रिंग बनाओ आसानी से, ये आपकी बन गई बेंजीन रिंग। आप क्या करो इस पर यहाँ फिनाल है तो यहाँ पे लगा दो ओ एच, तो ये हो गया फिनाल का फॉर्मूला। बस बेंजीन रिंग बनाई, ओ एच लगा दिए तो फिनाल हो गया। आणविक सूत्र C six H five O H. देखो यहाँ पे सी एच थ्री लगा था तो C six H five C H three, यहाँ पे ओ एच लगा है तो C six H five O H, इसका नाम होता है फिनाल। अगला फार्मूला यहाँ से देखो क्लोरोबेंजीन का, तो सिंपल बेंजीन रिंग बनाओ, एकदम आसान है यार। देखो बेंजीन रिंग बनाओ, ये सारे फॉर्मूले बता रहे हैं आपको, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, हर जगह काम आते हैं। तो ये सिंपल बेंजीन रिंग बन गई। क्लोरोबेंजीन मतलब इस पर क्लोरीन लगाना है तो बस यहाँ पे क्लोरीन लगा, तो ये हो गया क्लोरोबेंजीन का फॉर्मूला। ऐसे आणविक सूत्र C six H five C L, ठीक है, ये हो गया क्लोरोबेंजीन का, तो है एकदम आसान। अगला है aniline, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सिंपल aniline पे क्या करो, बेंजीन रिंग बनाओ, ठीक है, और इस पे क्या कर दो, ऊपर लगा दो एन एच टू, यहाँ पे एन एच टू लगा दो, और आणविक सूत्र C six H five N H two, ये हो गया किसका फॉर्मूला, aniline का। मतलब बेंजीन रिंग बनाओ, उस पर एन एच टू लगा दो तो aniline, क्लोरीन लगा दो क्लोरोबेंजीन, मिथिल लगा दो toluene, ओ एच लगा दो phenol. Nitro benzene का देखो, इसमें भी एकदम आसान है। देखो नाइट्रोबेंजीन पे आपको क्या करना है, एन ओ टू को लगा देना है, अर्थात नाइट्रो ग्रुप को लगा देना है। यहाँ पे हमने लगा दिया एन ओ टू, तो ये हो गया क्या, नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मूला। ऐसे C six H five N O two, ठीक है, मतलब सी सिक्स एच फाइव ये एन ओ टू लगा है तो ये C six H five N O two, चाहे ये रिंग बना दो चाहे ऐसे लिख दो, ठीक है। आप बात करें इसका benzene diazonium chloride, तो देखो इसका कैसे होगा, सिंपल बेंजीन रिंग बनाओ, ठीक है, और बेंजीन रिंग, और फिर क्या कह रहा है डाई एजोनियम क्लोराइड, तो यहाँ पे लगा दो एन टू सी एल, ठीक है। आणविक सूत्र होता है C six H five N two C L, ठीक है। तो ये किसका हो गया, benzene diazonium chloride का। तो ध्यान से समझ लो, बेंजीन का क्या था, सी सिक्स एच सिक्स, दो रिंग होती है, चाहे इस टाइप से रिंग बना दो चाहे इस टाइप से। आपको अगर ये अच्छी लगे तो आप सब में ये वाली रिंग बना सकते हो, ठीक है, जितनी बनाई ना ये वाली बना लो। तो और toluene का क्या हुआ, ये बेंजीन रिंग ऊपर सी एच थ्री, phenol पे toluene, phenol पे क्या हुआ, बेंजीन रिंग ओ एच, और benzene diazonium chloride पे benzene ring N two C L, और इस पे क्लोरोबेंजीन पे बेंजीन रिंग ऊपर क्लोरीन, aniline पे बेंजीन रिंग ऊपर एन एच टू, नाइट्रोबेंजीन पे बेंजीन रिंग और एन ओ टू, ठीक है। तो ये सारे फॉर्मूले हो गए। आप देखते हैं इतने जो बचे हैं हमारे, ठीक है, इनको देखते हैं, ठीक है। आप देखते हैं आगे के फॉर्मूले। तो देखो अगला है बेंजीन सल्फोनिक अम्ल। तो सिंपल कुछ ना करो, यहाँ पे बनाओ बेंजीन रिंग, ठीक है, बेंजीन रिंग बनाओ। सल्फोनिक अम्ल का मतलब आपको देखो सल्फ्यूरिक अम्ल का नाम सुना होगा H two S O four, ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल। और सल्फोनिक अम्ल में आपको क्या करना है, इसमें से एस ओ थ्री एच को लगा देना है और एच और ओ बाहर कर दो। देखो यहाँ पे लगा दिया एस ओ थ्री एच, तो ये होता है सल्फोनिक अम्ल का फॉर्मूला। आणविक सूत्र C six H five S O three H, benzene sulphonic अम्ल, ठीक है। मतलब बेंजीन रिंग बनाओ, एस ओ थ्री एच लगा दो या C six H five S O three H benzene sulphonic अम्ल। अगला देखो benzeldehyde, तो इस पे एल्डिहाइड ग्रुप बता रहा है, तो सिंपल बेंजीन रिंग बनाओ और ऊपर लगा दो सी एच ओ, यहाँ पे लगा दो सी एच ओ ग्रुप। आणविक सूत्र C six H five C H O, ये किसका हो गया, benzeldehyde का। बेंजीन रिंग ऊपर सी एच ओ, ठीक है, C six H five C H O. अगला benzoic अम्ल, benzoic अम्ल में भी इसी तरह करना है, बेंजीन रिंग बनाओ, फिर क्या करो, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, benzoic अम्ल कह रहा है ना, तो सिंपल बेंजीन रिंग बन गई, ठीक है, ये बेंजीन रिंग बन गई। आप क्या करो, ऊपर लगा दो यहाँ पे सी डबल ओ एच, और आणविक सूत्र क्या हो जाएगा, C six H five C double O H, ठीक है, C six H five C double O H, ये इसका आणविक सूत्र हो जाएगा। तो चाहे इस तरह लिखो या इस तरह, मतलब ये आणविक सूत्र याद करने के लिए C six H five C double O H और बेंजीन के ऊपर सी डबल ओ एच। अगला है बेंजिल क्लोराइड, तो इस पर क्या करो, यहाँ पे आपको इस टाइप से बनाना है बेंजीन रिंग। बेंजिल क्लोराइड का फॉर्मूला होता है, देखो यहाँ पे आपको लगाना है C H two C L, ये होता है बेंजिल क्लोराइड, ठीक है। आणविक सूत्र C six H five C H two C L, ठीक है। Benzyl alcohol, simple benzene ring बनाओ, ठीक है, और फिर यहाँ पे क्या कर दो, बेंजिल अल्कोहल है तो यहाँ पे लगा दो C H two O H, ठीक है, और फॉर्मूला आणविक सूत्र C six H five C H two O H, ठीक है। तो देख सकते हो ये हो गया बेंजिल अल्कोहल का, ये हो गया बेंजिल क्लोराइड का C six H five C H two C L, C six H five C H two O H, benzene sulphonic अम्ल का C six H five S O three H, benzeldehyde का C six H five C H O और C six H five C double O H benzoic अम्ल का, ठीक है। तो यार ये है एरोमेटिक यौगिक के मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले, ठीक है। अगर ये फॉर्मूले नहीं याद रहते तो रिएक्शन में भी बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। तो इन सारे फॉर्मूलों को जरूर तैयार कर लेना, benzyl, benzene, chlorobenzene, L, benzyl alcohol, phenol, इन सारे को, ठीक है। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे ना हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लेना, सारे चैप्टर हम लोग बहुत आसानी से पढ़ रहे हैं, ठीक है।